Optical Illusion दृष्टी ब्रहम ये बात सही है कि हमारी आँखों के परदे पर सामने दिखने वाले दृष्टी की छवी बन जाती है पर आँखों के इस परदे जिसे हम रेटीना कहते हैं से इस छवी या इमेज की जानकारी हमारे मस्तिश्क में भेजी जाती है जहां इसका आकलन या एनालेसिस किया जाता है और तभी हमें समझ आता है कि सामने क्या दिख रहा है सरल भाशा में कहा जाए तो मस्तिश्क भी एक प्रकार से हमारे चीजों को देखने में मदद करता है और मस्दिश्क ये कर पाता है वर्तमान में देखी गई इमेज को पुरानी मेमरी के साथ कंपेर करके जब ऐसी कोई इमेज आँखों के सामने आती है जिसे हम रोज मर्रा की जिंदगी में देखते रहते हैं तो दिमाग को मातर एक जहलक की ही जरूरत होती है यह इंटरप्रेट करने में या समझने में कि सामने जो दिख रही है वह क्या चीज है फिर भले वह चीज महां हो या ना हो इसे कहते हैं अप्टिकल इल्यूशन तो क्या आप अपने ब्रेइन आई सिस्टम की अबिलिटी टेस्ट करना चाहेंगे क्योंकि हजार में से किसी एक में वह सूपर ब्रिलियंट ब्रेइन होता है जो इस द्रिश्ट्री भ्रम को तोड़कर असलियत देख सके तो आराम से टिक कर बैठ जाएए और टेस्ट कीज यह आप्टिकल इल्यूजन है भईया चलिए एक बर और फिर ट्राइ करते हैं कौन सा सैनिक असली है कोई बात नहीं कोई बात नहीं यह सारे इल्यूजन डिजाइन ही ऐसे किये गए हैं कि आपकी आँखों और दिमाग का सिस्टम फेल हो जाए आगे बढ़ते हैं नंबर द तो क्या लगता है आपको किसकी हैट ज्यादा है महिला की या पुरुष की खा गए न धुखा यह सेम इल्यूशन टेक्निक लॉड अफ दे रिंग्स में इस्तमाल की गए थी आप कुत्ते को देख रहे हैं पर क्या कुत्ता भी आपको देख रहा है आपको बता दे कि इसमें कोई मोटर नहीं लगी जिससे इसके गर्दन आप जिधर जाएं उस हिसाब से मुड़ जाएं अब देखिए इसकी असलियत खा गया न अगच्चा यह 3D पेंटेंट मॉडल था जो ऐसा भ्रम दे रहा था कि जिधर से आप देखेंगे आपको ऐसा महसूस होगा कि वह आपको देख रहा है नंबर चाल इस पेंटिंग को देखिए 3D एफेक्ट वाली पेंटिंग है पर क्या यह सचमुच एक पेंटिंग है या कुछ और नंबर पांच कार्डबोर्ड से बनी यह फेसल पट्टी पर यह क्या यहाँ तो ग्राविटी उल्टी डिरेक्शन में काम कर रही है पर कैसे ऐसे यह आप्टिकल इल्यूजन है भाई यह तो दोस्तों यह थे माइंड बेंडिंग आप्टिकल इल्यूजन तो शेयर करें वाट्सैप पर शेयर हो शेयर तो शेयर ही है अगर इस वीडियो का पार टू देखना चाहते हूं तो कमेंट करें और यह भी बताएं कि कौन सा इल्यूजन आपको सबसे बेस्ट लगा तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में इस बीच हमारे चानल को सब्सक्राइब कर न न भूलें और बेल आइकन भी दबाहें दें धन्यवार